गाइस आज के वीडियो में मेरे पास एक काफ़ी बजट फ्रेंडली वॉच है जो कि यार सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ के अंदर आती है और इसका नाम है DEFY Space Fit, जैसा कि आप देख सकते हो। और मेरे पास इसका ब्लैक कलर वाला वर्जन आज अवेलेबल है, जैसे कि आप देख सकते हो। और आपको बता दूं, मैं इस वॉच को पिछले सात आठ दिनों से यूज़ कर रहा हूं और मुझे इसके बारे में सारी चीज़ें पता चल चुकी है, क्या कुछ इसमें आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं और क्या आपको ये वॉच परचेज करनी चाहिए या फिर नहीं, ये भी आज की वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूँ। और क्या ये आपको वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से या फिर नहीं। तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना। इस वॉच का कंप्लीट रिव्यू विद Unboxing आपको दिखाने वाला हूं, सारी चीजें बताऊंगा स्मार्ट वॉच के बारे में। तो चलिए यार बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। बॉक्स कंटेंट्स में देखने को मिल जाता है सबसे पहले आपको वन ईयर का एक वारंटी कार्ड, तो इसमें आपको वन ईयर की वारंटी देखने को मिल जाती है इस वॉच के साथ। साथ में आपको यहाँ पे DEFY Space Fit का एक यूजर मैनुअल देखने को मिलता है, तो आप यूजर मैनुअल को देख के समझ सकते हो आपको वॉच को कैसे यूज करना है, पर आपको इस वीडियो में आपको कंप्लीट ये बता ही दूंगा। साथ में आपको एक यहाँ पे चार्जिंग पिन देखने को मिलता है जिससे आप अपने स्मार्ट वॉच को ईजिली चार्ज कर सकते हो। आपको बता दूं इसको चार्ज करने में आपको टू आवर्स के अप्रॉक्स देखने में लग जाएगा। इसकी चार्जिंग स्पीड आपको टू आवर्स तक देखने में लग जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक स्मार्ट वॉच। और बात करें सबसे पहले स्मार्ट वॉच की, तो देख सकते हो स्मार्ट वॉच अभी देखने में काफी बढ़िया लग रहा है। सबसे पहले मैं आपको इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बता दूं तो बिल्ड क्वालिटी के मामले में सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे बिल्कुल मेटेलिक फिनिश का यूज करा गया है, आपको चारों साइड मेटल देखने को मिलते हैं। और गाइस मुझे नहीं लगता फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के प्राइस में कोई और वॉच आपको मेटेलिक बिल्ड प्रोवाइड करके दे रही है। आपको यहाँ पे इसके जो फ्रेम है वो मेटल के देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको यहाँ पे स्ट्रैप्स देखने को मिल जाते हैं जिसकी क्वालिटी आपको डिसेंट देखने को मिल जाती है स्ट्रैप्स की, जैसे कि आप देख सकते हो। और बैक साइड पे अगर आप देखोगे तो बैक साइड पे प्लास्टिक का मटेरियल यूज करा गया है, पर प्लास्टिक के मटेरियल के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है DEFY Space Fit. साथ में यहाँ पे आपको काफी सारे सेंसर्स प्रोवाइड करे गए हैं जिसमें कि यार हार्ट रेट सेंसर आता है, साथ में आपको एसपीओ टू सेंसर आता है और साथ में आपको रियल टाइम टेम्परेचर मॉनिटरिंग के लिए भी एक यहाँ पे प्रोवाइड करा गया है जो कि आपके रियल टाइम टेम्परेचर मॉनिटरिंग कर लेगा। तो इस वॉच में आप रियल टाइम टेम्परेचर मॉनिटरिंग भी कर सकते हो। और इस साइड पे आपको एक बटन देखने को मिलता है जिससे कि आप अपने वॉच को ऑन ऑफ कर सकते हो काफी इजीली। तो ये बिल्कुल ऑन ऑफ का काम करता है ये वाला बटन, जैसे कि आप देख सकते हो एक क्लिक करोगे तो ऑफ हो जाएगा और एक क्लिक में ऑन हो जाएगा। उसके बाद जब इस वॉच को आप अपने हैंड्स में वेयर करोगे तो आपको काफी कंफर्टेबल ये फील होगी और काफी लाइट वेट भी आपको ये फील होगी, क्योंकि यार ये वॉच काफी लाइट वेट है और कंफर्टनेस के मामले में आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो यार इस वॉच की जो बिल्ड क्वालिटी है तो बिल्ड क्वालिटी प्राइस के हिसाब से टॉप नॉच है। इससे अच्छी बिल्ड क्वालिटी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज की प्राइस पॉइंट में आपको कोई और वॉच प्रोवाइड करके नहीं देगा। साथ में गाइस ऐसी जो कंफर्टनेस है वो भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो बिल्ड क्वालिटी एंड कंफर्टनेस के मामले में ये सबसे नंबर वन वॉच मुझे लगी इस प्राइस पॉइंट के अंदर। बात करें डिस्प्ले की तो इसमें आपको एक 1.54 इंच की एक H D T F T square display देखने को मिल जाती है जिसकी यार क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने में लगेगी। अगर आप कोई ब्लैक वॉलपेपर यूज करोगे तो ये डिस्प्ले आपको वन ऑफ द बेस्ट लगेगी, जैसे कि आप देख सकते हो। और इसमें आपको काफी सारे वॉच फेस भी देखने को मिल जाते हैं जैसे कि आप देख सकते हो। पर ब्लैक वॉलपेपर मेरे हिसाब से काफी बढ़िया लगेगा। अगर आपको ये ऐसा वॉलपेपर यूज करोगे तो ये आपको थोड़ा बहुत स्क्वायर डिस्प्ले लगेगा और उतना ज्यादा प्रीमियम फील नहीं होगा।
अगर आप कोई ब्लैक वाली थीम यूज़ करोगे तो वो आपको काफ़ी बेटर देखने में लगेगी। जैसे कि ये वाली थीम है ब्लैक वाली, तो ये आपको काफ़ी बेटर देखने में लग जाएगी। साथ में इसमें आपको हंड्रेड प्लस वॉच फेस देखने को मिल जाते हैं, जिसको कि आप ऐप के थ्रू एक्सेस कर सकते हो, और ये भी आपको मैं थोड़ी देर में वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। उसके बाद बात करें इसके और भी फीचर्स की, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप यहाँ से राइट स्वाइप करोगे तो यहाँ पे आपको स्टेप्स दिखाएगा, किलोमीटर्स दिखाएगा, कैलोरीज दिखाएगा और हार्ट रेट शो कर देगा। और यहाँ से यहाँ स्वाइप करोगे तो आपको यहाँ पे वापस से आपका टाइम दिखा देगा। अगर आप यहाँ पे से लेफ्ट स्वाइप करोगे तो आपको यहाँ पे आपके नोटिफिकेशन दिखा देगा, जो भी आपके मिस कॉल्स है, जो भी आपके यहाँ पे नोटिफिकेशन है वो शो हो जाएगा। और इसके अंदर आप नोटिफिकेशन भी इजीली पढ़ सकते हो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी नोटिफिकेशन पढ़ने में, और इसे आप डिलीट भी इजीली कर पाओगे, जैसे कि आप देख सकते हो। तो नोटिफिकेशन पढ़ने में भी कोई प्रॉब्लम आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। उसके बाद बात करें इसके और भी फीचर्स की, तो अगर आप इसे और भी स्वाइप करोगे तो यहाँ पे अपना आप कोई टास्क शेड्यूल कर सकते हो, उसके बारे में आपको बता देगा। उसके बाद आपको इस साइड और करोगे तो वापस आपका टाइम आ जाएगा। उसके बाद अगर आप इसे नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। ब्राइटनेस का अगर आप ब्राइटनेस पे क्लिक करोगे तो आपको काफी सारे ब्राइटनेस ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, और इसकी जो ब्राइटनेस है वो भी आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी, आपको कोई भी इशू नहीं आएगी ब्राइटनेस के रिगार्डिंग। अगर आप सन में भी हो तो सन में भी इसकी ब्राइटनेस डिसेंट वर्क कर जाती है, आपको कोई ज्यादा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप सेटिंग में जाओगे तो यहाँ से ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से डाउनलोड ऐप कर सकते हो। ऐप के बारे में आपको बताने वाला हूँ थोड़ी देर में वीडियो में। यहाँ से आप अपने फोन ये जो वॉच है उसको पावर ऑफ कर सकते हो। उसके बाद आप नीचे जाओगे तो आपको यहाँ से फैक्ट्री मोड देखने को मिलेगा, तो अपने फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। और उसके बाद आपको नीचे अबाउट देखने को मिल जाएगा। तो ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपना एरोप्लेन मोड एक्टिवेट कर सकते हो, यहाँ से आप अपना वाइब्रेशन ऑन ऑफ कर सकते हो, और यहाँ से डीएनडी मोड को एक्टिवेट कर सकते हो। तो ये काफी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और गाइस अगर आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग देखने को मिल जाएगी। अगर आप हार्ट रेट मॉनिटरिंग करोगे तो ज़्यादा टाइम देखने को नहीं लगेगा। आपको इस वॉच में हार्ट रेट और एस पी ओ टू देखने को मिल जाता है। और इसकी एक्यूरेसी के बारे में बताऊं तो आपको यहाँ पे 80 टू 90% एक्यूरेसी देखने को मिल जाएगी। पर अगर आप कोई हेल्थ पेशेंट हो तो मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। एक तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे इसने 119 120 हार्ट रेट बता दी है, पर आप इसकी एक्यूरेसी के मामले में कभी भी बिल्कुल बिलीव मत करना 100%, क्योंकि गाइस ये जो हार्ट रेट होते हैं वॉच के, चाहे वो कोई भी वॉच हो, वो सिर्फ एक आपको अंदाजा लगाने के लिए होते हैं। अगर आप कोई पेशेंट हो तो आपको हमेशा ऑफिशियल मेडिकल इक्विपमेंट्स यूज करने चाहिए, आपको वॉच पे निर्भर नहीं रहना चाहिए। पर आपकी हार्ट रेट ये एक्यूरेसी आपको ठीक ठाक हार्ट रेट एक्यूरेसी आपको प्रोवाइड करके दे देगा। उसके बाद आपको जो सबसे अच्छी चीज मुझे इसमें देखने को लगी वो है टेम्परेचर मॉनिटरिंग। तो मेरे हिसाब से यार काफी अच्छी टेम्परेचर मॉनिटरिंग करता है, बिल्कुल 90% 99% आपको एक्यूरेट देखने को मिल जाती है। क्योंकि जब भी मैंने चेक किया इसकी टेम्परेचर मॉनिटरिंग वर्क काफी बढ़िया निकल के आई और बिल्कुल एक्यूरेट निकल के आई। जैसे कि आप देख सकते हो 98.4 जो कि यार नॉर्मल ह्यूमन का टेम्परेचर होता है, अब ये वो बताया, तो काफी अच्छी मुझे इसकी टेम्परेचर मॉनिटरिंग लगी है। उसके एस पी ओ टू भी आपको देखने को मिल जाता है जो कि यार वर्क कर जाता है। पर मैंने आपको बताया अगर आप हेल्थ पेशेंट हो तो आप जरूर से मेडिकल इक्विपमेंट्स में ही निर्भर करना। उसके आपको इसमें काफी सारे एक्टिविटीज स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं, running, walking, cycling, climbing, treadmill, spinning, yoga, basketball. उसके बाद आपको अगर आप फिर से नीचे स्वाइप करोगे तो आपको फुटबॉल, बैडमिंटन और उसके बाद यहाँ पे अपने रिकॉर्ड्स चेक कर सकते हो। उसके बाद अगर आप स्वाइप अप करोगे वापस से तो आपको यहाँ पे अलार्म, टाइमर, कैमरा और भी काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो स्टॉप वॉच, ये सारे फीचर्स भी आप इसमें यूज कर सकते हो।
और उसके बाद अगर आप एक और बार स्वाइप करोगे तो म्यूजिक, फाइंड माय फोन और सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और सेटिंग में मैंने आपको दिखाई दिया, ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। तो गाइस आपको ये सारे फीचर्स वॉच के अंदर देखने को मिल जाते हैं। और साथ में आपको बता दूं ये watch I P sixty eight water and dust resistant भी है। तो अगर आपकी ये वॉच पानी के अंदर डूब जाती है या फिर डस्ट के अंदर जाती है तो आपको इस वॉच के अंदर कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। ईजी ये वॉच सर्वाइव कर जाएगा, आपको इसमें कोई भी इशू नहीं आएगा। तो जल्दी से आप बात करते हैं इसके ऐप के बारे में। वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको सिंपली ये वाला ऐप डाउनलोड कर लेना है, जिसका कि नाम है DEFY Space Fit, जो कि यार आपके वॉच का नाम है, ऐप का भी सेम नाम वही है। और ये ऐप आपको प्ले स्टोर पे देखने को मिल जाएगा। जैसे आप ये ऐप डाउनलोड कर लोगे तो सिंपली आपको इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद अपने वॉच को इसके साथ कनेक्ट कर लेना है। इजीली ये कनेक्ट हो जाएगा, कोई भी इशू नहीं आएगा। उसके बाद आप देख सकते हो इसका जो होम स्क्रीन है कुछ इस टाइप से आपको इसका होम स्क्रीन देखने में मिल जाता है, जाके आपको सबसे पहले यहाँ पे स्टेप शो करेगा, यहाँ पे कैलोरी शो करेगा, यहाँ पे डिस्टेंस शो करेगा, यहाँ पे हार्ट रेट शो करेगा, टेम्परेचर, एस पी ओ टू, ये सारी चीजें यहाँ पे आपको शो कर देगा। साथ में आपको बता दूं इसमें आपको स्लीप मॉनिटरिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसको आप वॉच के थ्रू तो एक्सेस नहीं कर सकते, पर आप इसके ऐप के थ्रू आप स्लीप मॉनिटरिंग इजीली एक्सेस कर सकते हो। और मैं आपको दिखा देता हूँ, इसने मेरी स्लीप को भी मॉनिटर किया है। एक बार आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। यहाँ पे आपको जीरो दिखा रहा है क्योंकि कल मैंने वॉच को वेयर नहीं करा था, पर गाइस मैं काफी दिनों से वॉच को यूज कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो स्लीप मॉनिटरिंग ये कुछ इस टाइप से कर देता है, जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरी स्लीप मॉनिटरिंग है। तो गाइस टेन मार्च, नाइन मार्च, ये आप देख सकते हो इसकी स्लीप मॉनिटरिंग ये सारी आप देख सकते हो। फाइव आवर फिफ्टी मिनट, कब मैं सोया था, कब उठा था, ये सारी चीजें बता देता है। और इसकी आपको स्लीप मॉनिटरिंग भी एटी टू नाइन्टी परसेंट तक एक्यूरेट आपको देखने को मिल जाती है, उसमें आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। अब बात करते हैं वॉच के और भी फीचर्स की। अगर आप सेटिंग में जाओगे, यहाँ पे वॉच फेसेस में जाओगे तो यहाँ से आप इजीली आपके जो मन पसंदीदा वॉच फेस है उसे आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। कोई सा भी आपको वॉच फेस पसंद आता है वो आप यहाँ से डाउनलोड करके अपने वॉच में इजीली लगा सकते हो। ये काफी आसान है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और अप्लाई पे क्लिक कर दोगे तो डाउनलोड होकर आपके वॉच में लग जाएगा। उसके बाद बैकग्राउंड में आप चाहो तो अपनी फोटोज भी लगा सकते हो, कोई भी चीजें लगा सकते हो जो भी आपका मन है। यहाँ से आप अपना टाइम पोजीशन भी चेंज कर सकते हो, सारी चीजें आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। और उसके बाद कलर भी टेक्स्ट का बदल सकते हो। तो सारे बहुत सारे इसमें कस्टमाइजेशन जो है वो अवेलेबल आपको देखने को मिल जाते हैं। तो वैसे यहाँ पे मैं नो कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे सैंडेटरी रिमाइंडर्स देखने को मिल जाते हैं। फिर आप यहाँ से अलार्म सेट कर सकते हो, आपको जो भी अलार्म सेट करना हो। फिर यहाँ पे शेड्यूल रिमाइंडर्स कर सकते हो, जो भी आपको रिमाइंडर सेट करना हो। उसके बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ step goal, sleep goal, watch setting. Watch setting में जैसे आप जाओगे तो आपको वेक गेस्चर्स में देखने को मिल जाते हैं। जैसे आप अपने हैंड को ट्विस्ट करोगे तो आपका वॉच ऑटोमेटिकली वेक हो जाएगा। फिर आपको किलोमीटर्स, आवर, उसके बाद आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस इस वॉच के अंदर आपको एक call notification, SMS notification, app notification का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और कॉल नोटिफिकेशन मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी, आप इस कॉल को रिजेक्ट भी कर सकते हो और जाके आंसर भी कर सकते हो, जबकि ज़्यादातर फोन में सिर्फ और सिर्फ रिजेक्ट करने का ऑप्शन होता है, पर आप इस वॉच के साथ आप इस कॉल को रिजेक्ट भी कर सकते हो और साथ में उस कॉल को यहाँ से पिकअप भी कर सकते हो, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। और आपका कॉलर नाम भी शो होगा। बस आपको यहाँ पे रिप्लाई विद एसएमएस का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा।
उसके एसएमएस नोटिफिकेशन भी आपको वॉच में शो हो ही जाते हैं। फिर ऐप के जो भी आपके ऐप के नोटिफिकेशन है, जो भी सोशल मीडिया ऐप्स है, उन सब के नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे वॉच के अंदर देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ से बैक आओगे तो यहाँ से डिस्कनेक्ट वॉच भी आप कर सकते हो और साथ में आपको यहाँ पे ऑटो हार्ट रेट ट्रैकिंग और ऑटो टेम्परेचर ट्रैकिंग भी देखने को मिल जाती है। और उसके बाद भी आप टाइम ड्यूरेशन सेट कर सकते हो, कितने टाइम पे आपको करना है। ऑटो हार्ट रेट ट्रैकिंग पाँच पाँच मिनट पे करनी है, दस मिनट पे, सिक्सटी मिनट पे, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से सेट कर सकते हो। फिर डीएनडी का ऑप्शन, अबाउट योर डिवाइस, ये सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिल जाती है। उसके यहाँ पे बैजेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ में गाइस यहाँ पे आपको बडीज का ऑप्शन, अगर आपके कोई दोस्त ये वॉच यूज करते हैं तो उन्हें भी आप ऐड कर सकते हो, कोई भी इसमें इशू नहीं आएगा। तो उसके बाद आप इस वॉच से अपने म्यूजिक को भी कंट्रोल कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा म्यूजिक प्ले हो रहा है और यहाँ पे जहाँ पे आप म्यूजिक कंट्रोल पे जाके इसे चेंज कर सकते हो। अगर नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपका म्यूजिक देख सकते हो नेक्स्ट हो चुका है और आप पॉज पे क्लिक कर दोगे तो म्यूजिक पॉज हो जाएगा। आपको वॉल्यूम अप डाउन करना है तो वो भी कर सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। प्ले पॉज करना है तो वो भी आप कर सकते हो। तो ये सारे स्टेप्स सर काफी ईजी है, आप यहाँ से अपने म्यूजिक को भी इजीली कंट्रोल कर सकते हो। और इस वॉच से आप अपने कैमरा को भी कंट्रोल कर सकते हो। सिंपली आपको कैमरा वाले मेन्यू पे जाना होगा और कैमरा पे क्लिक करना होगा और सिंपली आपको ये वाला एप्लीकेशन DEFY SPACE FIT ये ओपन करके रखना होगा और आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे इस वाले बटन को तो आपका जो ऑटोमेटिक है पिक्चर क्लिक हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो जो पिक्चर्स है वो क्लिक हो रहे हैं। अभी आपको मैं यहाँ पे शो करता हूँ कौन कौन से पिक्चर्स यहाँ पे क्लिक हुए हैं। तो सिंपली मैं आप देख सकते हो जितने भी पिक्चर्स अभी अभी मैंने क्लिक किए हैं वो सारे के सारे जो है क्लिक हो चुके हैं। तो गाइस ये सारे फीचर्स आपको इस वॉच में देखने को मिल जाते हैं जो कि यार फीचर्स से भरपूर है ये वॉच। और बात करूँ इसके बैटरी की तो यार बैटरी आपको इजीली ये फोर टू फाइव डेज की बैटरी इजीली दे देगा। मैं काफी दिनों से वॉच को यूज कर रहा हूँ तो मुझे पता है फोर टू फाइव डेज आपको नॉर्मल यूजेज पे इजीली इसकी बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगी। अब हम आ चुके हैं वीडियो के कंक्लूजन पार्ट पे, क्या ये वॉच आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के प्राइस में परचेज करना चाहिए या फिर नहीं। तो मैं आपको बता दूं फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज की प्राइस में ये आपको मेटल बिल्ड देखने को देते हैं जो कि यार थ्री थाउजेंड रुपीज के प्राइस में कभी कभार आपको देखने को नहीं मिलता है। साथ में आपको इतने सारे इसमें फीचर्स देखने को मिलते हैं, आपको हार्ट रेट, एसपीओ टू और साथ में यहाँ पे आपको टेम्परेचर मॉनिटरिंग भी देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले भी काफी अच्छी है, साथ में बैटरी बैकअप भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है और साथ में इसमें I P sixty eight water resistant है। तो यार मेरे हिसाब से फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के प्राइस में वर्थ इट रहेंगे। अगर आप इसे परचेज करोगे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज में तो आप बिल्कुल भी पछताना नहीं पड़ेगा, आप बिल्कुल खुश रहोगे क्योंकि यार फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज की प्राइस में मुझे नहीं लगता आपको इससे बढ़िया कोई भी वॉच देखने को मिलेंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आएगी। थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए।